तो मुझसे पूछा गया था कि आप किसकी BioPick में काम करेंगे और क्यों तो तब मैंने कहा था कि मैं आश्रया राय उनके BioPick में काम करूँगी क्योंकि उनकी जर्णी मुझे पता है जिस तरीके से उन्होंने failure देखे और फिर भी उनसे बिना डरे हुए जैसे वो आगे जाती रही जिस तरीके से वो अपनी professional life, personal life maintain करती एक proper blend है कि modernity और अपनी traditional values किस तरीके से साथ में लेकर चलना है तो वो मैंने उनसे सीख है तो अगर मुझे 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 मिलता है इन दोनों से किसी एक के बाइपिक में काम करूगी तो मेरी पढ़ाई चालू है मैं सिफ 20 साल की हूँ तो मुझे लगता है पहले मुझे मेरी पढ़ाई कंप्लीट कर लेनी चाहिए और बॉलीवुड में तो मुझे लड़कों का इंटरेस्ट होता ही है तो मैं अभी सीए की पढ़ाई कर रही हूँ सीए फाइनल स्टुएंट हो मैं जरनी काफी अच्छी रही है क्योंकि मैं एक नॉन पैजंट्री बैकड़ाउंड से हूँ तो काफी नया था मेरे लिए तो मैंने पिछले साली शुरू कर लिया था अपनी ट्रेनिंग इसके लिए तो पूरा साल उसी में चला गया कि किस तरीके से मिस इंडिया में जाना है और किस तरीके से वहा पर जाके परफॉर्म करना है तो जरनी काफी अच्छी रही है मेरी अहां तो बच्पन का कोई सप कि यह होता क्या है तो मुझे बता चला है इनमें पाजेंट्स बोलते हैं और इनमें किस तरीके से इन्रॉल करना है कौंसी चीजों की जरूत होती किस तरीके से खुद के ओपर काम करना होता है तो इसके बार में जब मैं रिसर्च कर रही थी तब जाके मुझे लगा कि शाय और मेल में चाल्डवूड क्रश है, शाहिद कपूर, तो उनकी मैं फैन हूँ, तो यह दोरो मेरे फेवरेट है बॉलीवूड में तो फिलाल में मिस्वर्ड में इंडिया को रप्रेजन करना तो बहुत बड़ी रिस्पोंसिटी है तो मेरा पहला फोकस यही रहा कि मैं इंडिया को एकदम अच्छे से जान लू जो करेंट अफेर्स है या फिर जो भी अभी हमारे देश में चल रहा है, जिन चीदों पर फोकस करने की जुरत है क्योंकि इंडिया को अगर रिप्रेजन करना तो इंडिया को जानना बहुत जादा जरूरी है तो सबसे पहले मेरा उसी चीज़ पर फोकस होगा और रही है हमारी ट्रेनिंग की बात तो वो तीन-चार दिनों में शुरू होने वाली है तो जैसी वो शुरू होगी मैं आप लोगों को अपडेट करती रहूंगी कि मैं क्या ट्रेनिंग कर रही है थांक यू थांक यू पर्श नरेंदर मोदी क्योंकि मैंने जैसे अभी पिछले जो पात साल उन्होंने जब देश को चलाया तो उस ताइम पर मैंने जो इंप्रोव्मेंट्स देखी कि मैं मुझे लगता है कि हा उन्हे में वाओ उन्हें उन्हें शेना आओ के कंट्रृ को सुधा यू तो व้ है थिस तरीके से हमारी जो कंट्री को को डेफ़लप करना है उन्हें तो वो एक ऐसे इंसान है जो सब कुछ कर सकते हैं इसलिए मैं उनसे बहुत जादा इंस्पायर होती हूँ जो उनकी capabilities है उनके ओपर वो हमेशा खरे होता है तो क्योंकि मैं राजस्तान से हूँ तो वहाँ पर अभी ऐसा नहीं कि सबको equal status मिलता है तो मेरा प्रोजेक्ट वहीं कि spreading awareness about gender equality जो अभी फिलाल women empowerment के stage पर है जहां पर हम लोग फिलाल women को एक equal status पर लाने की कोशिश कर रहे हैं तो मैंने वो कि मेरे घर में मैंने कभी कोई inequality नहीं देखी मेरे भाई और मुझे एक जैसा treatment मिला है मेरे parents के दरव से तो वही हम लोग आगे जाके लोगों से बात करके उन्हें बताना चाहते क्योंकि जब तक mentality change नहीं होगी तब तक कुछ बदलने नहीं वाला तो एक नजरिया बनाना है कि सब इनसान है किसी को लड़का या लड़की की तरफ से मत देखो सब इनसान है वो देखो अगरे सबस्टे में कि क्रिकेटर अगरे से अपने इसमें अभी हमारी विनिंग उसके आधम हम सारे इंट्राइक्शन से बजी और क्रिकेट पैंड नहीं हूँ कभी इधर-अधर थोड़ा सा भाई मेरे क्रिकेट बहुत देखते तो उनके साथ थोड़ा वह देखले हैं पड शुक्त को छिनेंगे